हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? आई होप सो आप सब ठीक होंगे। और आज से हमारे घर में दिवाली की जो तैयारियाँ होती हैं, मिठाइयाँ बनाना होता है, वो हमने स्टार्ट कर दी थी। तो अभी इस समय ना ज़्यादा साढ़े ग्यारह के लगभग समय हो रहा था। हम लोगों का जो रेगुलर बेसिस का खाना था वो हमने बना लिया था। तो मैं जो बड़े बनते हैं हमारे यहाँ पर, एक पूड़ियाँ टाइप पूड़ी बनती है, उड़द की दाल, चने की दाल और आटा वगैरह मिक्स कर कर, तो उसका बस मैं मसाला तैयार कर रही थी। और इसे बिल्कुल पूरी जैसे ही बनाया जाता है, तुरंत ही इसका आटा लगाते हैं और पूड़ी बेलते हैं, वैसे इसे तलते जाते हैं। तो बस मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर कर रख दिया था कि जब बनाना होगा तो बस इसे इसका डो लगाकर बना लेंगे। ये सबसे लास्ट का काम होता है। तो और थोड़ा ही बनाया है इस बार, ज़्यादा नहीं बना रहे हम। तो ये हम लोगों के लिए थोड़ा सा स्पाइसी वाला बनाया था, जिसमें हम लोगों ने सारे मसाले ऐड किए थे, लाल मिर्च वगैरह। और ये थोड़ा सा मैं बच्चों के लिए और दादी के लिए अलग से प्रिपेयर कर रही थी। फिर दूसरी तरफ हम बनाने वाले थे मीठे वाले शक्कर पारे जो होते हैं, वो उसकी तैयारी की। और फिर ये थोड़े से नमकीन जो बेसन के बनते हैं नमकीन पारे, उसका मैं डो लगा रही थी। इन सब का डो लगा लगा कर रख दिया था कि ये थोड़ा सा रेस्ट कर लेगा। और इसी बीच में ना मम्मी ने बेसन भुनना स्टार्ट कर दिया था, क्योंकि हमें बनाना था बेसन के लड्डू। बेसन के लड्डू मस्ट है होते हैं। और बस ये वाला आटा भी मैंने लगाया और इसको सॉफ्ट का डो जो इसका रहता है वैसा मैंने मम्मी को दिखाया कि ये हो गया है, तो बस उसे लगा कर साइड कर दिया था। इसी बीच में मेरे पास थोड़ा सा टाइम था, तो मैंने एक दिन पहले रात को मेहंदी भिगो दी थी, तो वो मुझे लगाना था हेयर्स में, और मुझे सुबह से टाइम नहीं मिला था। तो मैंने सोचा जब तक ये जितने भी आटा है थोड़ी देर रेस्ट हो रहा है, और हम लोग वैसे भी लंच वगैरह करने के बाद ही बनाना स्टार्ट करते, तो मेरे पास थोड़ा सा समय था। इसी बीच मैंने सोचा कि मैं जल्दी से हिना अप्लाई कर लेती हूँ, दो से तीन घंटे हमें ये सब बनाने में लग जाएगा, तब तक वो ड्राई भी हो जाएगी। और इतनी देर में मम्मी ने जो बेसन जो था हमारा वो सिक कर तैयार हो गया था और हम लोगों का लंच वगैरह भी प्रिपेयर हो गया था। हम लोगों ने सबकी कटिंग वगैरह भी कर ली थी इस समय तक। और ये जो आटा था ये मैंने बड़े के लिए लगा कर रख दिया था और इन सबको थोड़ी देर इस तरह से थाली में निकाल कर ड्राई करने के लिए हमने छोड़ दिया था। हम हमारी ये तैयारियां कर रहे थे और सेम डे ही हमारे यहाँ पर बाहर की साइड लाइट भी लग गई थी, क्योंकि नेक्स्ट डे से एकादशी से तो हम लोग क्या दिवाली स्टार्ट हो जाती है। सो बस इतनी देर में ना ये सब हो रहा था। आटा ये जो बेसन था वो थोड़ा सा ठंडा हुआ और लड्डू मुझे ही बनाना था, तो फिर मैं बैठ गई थी बनाने के लिए, थोड़ा सा मिक्स करते जा रही थी मैं बस। और इसी बीच में ना दूसरे दूसरे काम भी आ रहे थे, बस ऐसा ही होता है। और मम्मी ये जो लंबे वाले हम लोगों ने अजवाइन की डंठल बनाई थी थोड़ी सी, उसको मम्मी ने कट कर कर रखा था, तो काना हेल्प कर रहा था मम्मी की कि उसे निकाल निकाल कर आ, आ, मतलब हम पॉलीथीन पर इसे थोड़ा सा ड्राई कर लेते हैं कि जब फ्राई करना होता है तो वो एकदम से फूलती नहीं है और अच्छे से बन जाती है, थोड़ी सी क्रिस्पी हो जाती है, ज़्यादा समय भी नहीं लगता। वो हेल्प कम कर रहा था, काम ज़्यादा बढ़ा रहा था, पर हमें भी उसे बिज़ी करना था, इसलिए हमने उसे करने दिया। और मैंने इतनी ही देर में फटाफट से बना लिए थे लड्डू, और जब तक मेरे लड्डू बन रहे थे तब तक मम्मी दूसरा काम भी करते जा रहे थे। और इसी बीच में कान्हा की और सभ्या की लड़ाई हो गई। फिर इसके बाद हाँ, कान्हा सो गया था और फिर सभ्या भी हेल्प करने के मूड में थी आज तो वो भी इसे बेलते जा रही थी और कट कर रही थी। मतलब वो अपने हिसाब से कर रही थी। इस तरह से बच्चों को करवाना भी चाहिए काम, जिससे क्या होता है कि वो थोड़ा सा काम करना सीखते हैं। ये सब हुआ, उसके बाद ही मैं चली गई थी अपने हेयर वॉश करने। ये सब थोड़ा सा जब तक ड्राई हो रहा था। ड्राई होने के बाद ना हम लोगों ने स्टार्ट किया था इसे फ्राई करना। करीब तीन बजे के लगभग हम ये सब बनाकर फ्री हुए थे। मैं दूसरी तरफ़ बनाने लग गई थी बड़े के लिए लोइयाँ छोटी छोटी सी जो पेड़े बनाने होते हैं वो, और मम्मी ने डीप फ्राई करना स्टार्ट कर दिया था। तो सबसे पहले हम लोगों ने मीठा मीठा जो था वो फ्राई किया। उसके बाद हम लास्ट में ना फिर ये जो हम बड़े वगैरह बना रहे हैं वो फ्राई करेंगे, क्योंकि उससे ना फिर क्या होता है ऑयल जो है या घी जो भी है वो तीखा हो जाता है थोड़ा सा। और पहले सबसे पहले हमने बच्चों के फ्राई कर कर अलग कर दिए थे। बच्चों के थोड़े मोड़े ही बनाए थे क्योंकि कान्हा को नहीं खाना है। स्पेशली ये चीज़ का मैं बार बार बोल रही हूँ कि उसे नहीं खाना है, इस वजह से कुछ भी बनाने का मन नहीं कर रहा था। और बस ये बना कर रखे और इसे तुरंत ही ना हम लोग स्टोर भी कर देते हैं और इसे थोड़ा सा हवा दिखाना पड़ता है, नहीं तो इसमें फफूंद आने लगती है। तो बस इतना सब हुआ, इन सबको हम लोगों ने ठंडा करने के लिए छोड़ दिया था फ़ैन के नीचे और फिर इन सबको डब्बे में पैक कर कर अलग रख दिया था। फिर उसके बाद थोड़ी सी क्लीनिंग व्लीनिंग की, थोड़ा सा रेस्ट किया। इसके बाद ना मेरे जो कलर थे पुराने वाले वो ना थोड़े से गीले हो गए थे, तो इन्हें थोड़ा सा धूप दिखाया और इसे रिफ़िल किया और फिर देखा कि कौन से कलर हैं और कौन से नहीं। तो ये सब किया और शाम तो हो चुकी थी इस समय तक, तो फिर मेरा हेडेक होने लगा, तो मैंने सोचा क्यों ना चाय पी ली जाए, एक ब्रेक चाहिए था थोड़ा सा, तो बस फिर मैंने चाय बनाकर चाय पी।
बज गई है सवा छः और पूरा दिन हो गया आज तो बिल्कुल भी मतलब थोड़ा सा रेस्ट मिला, थोड़ा रेस्ट किया, फिर फिर से कुछ चीज़ें। बस मैं अपने लिए चाय बना रही हूँ, मैंने अभी चाय नहीं पी, मेरा बहुत ज़्यादा हेडेक हो रहा है। तो बस अब मैं चाय बनाकर चाय पीऊँगी और थोड़ा रेस्ट करूँगी। दिन भर दिन भर हो गया आज तो सुबह रात को भी मैं बहुत लेट हो गई थी काना की वजह से, और दिन में भी मैं लेट हो गई, तो इस वजह से मैं थोड़ा सा भी आराम नहीं मिला बिल्कुल। चाय पीते हैं, फिर देखते हैं आगे क्या करना है। मैं तो अब नहीं जाऊँगी आज मार्केट, कैपेसिटी नहीं है मार्केट जाने की।
इतनी ज़्यादा हालत ख़राब हो गई ना, इतनी थकान सी लग रही है, क्या पता क्यों। मौसम भी ऐसा गड़बड़ सा हो रहा है इस वजह से। अभी तो त्यौहार स्टार्ट ही नहीं हुआ, कल से होगा नहीं तो स्टार्ट, उसके बाद देखते हैं क्या करना है। आज हालत देखिए मेरी कैसी हो रही है। चाय वगैरह बनाकर फ्री हुई, इतने में है ना शाम हो गई थी, बिल्कुल अंधेरा हो गया था, तो मैंने सोचा क्यों ना लाइट वगैरह ऑन कर ली जाए, क्योंकि ये फेस्टिवल ही होता है रोशनी का, लाइट्स का, कलरफुल लाइटिंग का। तो बस जल्दी से जितनी भी लाइट्स वगैरह लगाई थी वो चेक भी करना था कि रात में कैसी दिख रही है, तो बस जल्दी से फटाफट से इसे ऑन किया। और ठीक से हम लोग देख ही नहीं पाते हैं, दूसरों के घर की हमें ज़्यादा अच्छे से नज़र आती है।
तो मैं बस खाने में बनाने वाली हूँ लेमन राइस। मैंने अभी कुछ दिन पहले बनाए थे तो सभ्या को बहुत ज़्यादा पसंद आए थे, इसलिए उसने मुझसे बोला कि मम्मा मुझे बहुत अच्छे लगे, और वैसे भी थोड़ा सा ही खाना कम है, तो लेमन राइस बना लेंगे तो सबका हो जाएगा। मैं जल्दी से फटाफट पहले चावल रख देती हूँ कुक होने के लिए।
तो बस फिर मैंने जल्दी से चावल का जैसे डब्बा निकाला, फिर मुझे याद आया कि यार राइस का डब्बा तो सुबह ही खाली हो गया था, मुझे इसे रिफ़िल करना था। फिर मैंने जल्दी से उसे रिफ़िल किया और होता है ऐसा कभी कभी मैं सोचती हूँ ना कि मैं ये काम अभी कर लूँगी और फिर वो रह जाता है। ऐसे इसको ज़्यादा टाइम नहीं लगना था, बट कभी कभी हो जाता है कि हम, हमें लेट हो जाता है। और मुझे थोड़ा जल्दी इसलिए भी थी क्योंकि सभ्या को हमारे यहाँ भूख लगने लगती है ना तो वो बहुत ज़्यादा ज़िद्दी हो जाती है, रोने लगती है, उसे समझ नहीं आता, वो गुस्सा करने लगती है। तो मुझे बस उसी की वजह से थोड़ा जल्दी बनाना था और उसने इस वजह से ना कुछ खाया भी नहीं था जब मैंने उसे बताया कि मैं लेमन राइस बनाऊँगी। बस मैं राइस वगैरह बनाकर फ्री हुई और देखा तो इतने सारे कीड़े हो गए थे जिस रूम में हम लोग अधिकतर खाना वाना खाते हैं वहाँ पर। मैंने फटाफट से वहाँ पर झाड़ू लगाई क्योंकि मैं अगरबत्ती लगाकर रूम में और राइस वगैरह बनाकर चली गई थी नीचे हॉल में। तो जब आई ना तो देखा इतने ढेर सारे कीड़े हो गए थे और ये बारीक, इतने बारीक होते हैं ना कि आँख में, कान में चले जाएँगे और पता भी नहीं चलेगा। स्पेशली बच्चों के रात वात को चले ना जाए, इस वजह से थोड़ा सा डर लगता है। फिर सब लोगों का ऑलमोस्ट डिनर हो गया था, मुझे लग रही थी जोरों की भूख क्योंकि मैं थक भी गई थी और दिन भर जब आपको काम काम में हो जाता है तो फिर भूख लगने लगती है। तो बस मैंने जल्दी से खाया खाना, मैंने थोड़ी सी इडलियाँ भी ले ली थी, बच गई थी तो, और लेमन राइस लिए थे। मुझे पर्सनली मुझे भी बहुत पसंद है थोड़े से ज़्यादा सा नींबू डालकर राइस बनाना, और हाफ़ रोटी के करीब भी लिया था क्योंकि नेक्स्ट डे ना हम लोगों का एकादशी का फास्ट था तो पेट भरना तो ज़रूरी था क्योंकि फिर लेट हो जाता है। तो चलिए इसी के साथ में इस ब्लॉग को एंड करते हैं। अगर वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।